इस वीडियो को शुरू करने से पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकॉन पर घंटी मारिए ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम आता रहे। मेरे चैनल का नाम है ONLINEvastuastrology. मैं Anil kumar Seth, astrology, vastu और न्यूमरोलॉजी एक्सपर्ट। नमस्कार मित्रों, मैं Anil kumar Seth, astrology, vastu and numerology expert. आज हम सूर्य का जो राशि परिवर्तन होने जा रहा है वृषभ राशि में, उसके ऊपर वीडियो लेके आए हैं। तो सूर्य जो है मेष राशि को छोड़ते हुए वृषभ राशि में 14 मई 2020 को शुक्र के घर में परिवर्तन होने जा रहा है और इसका राशि वाइज क्या इम्पैक्ट आने वाला है ये आज आपको यूट्यूब के माध्यम से हम राशि वाइज बताने जा रहे हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। मेष राशि वालों का सूर्य मेष राशि से चेंज होकर वो वृषभ राशि में परिवर्तन करने जा रहा है, जो कि मेष राशि का ये दूसरे भाव में प्रवेश करने जा रहा है। दूसरा भाव कुटुंब, परिवार, वाणी का होता है और सूर्य जो है आपका फिफ्थ हाउस का लॉर्ड है। पांचवें भाव का जो लॉर्ड है वो आपका डिसीजन power का लॉर्ड जो है सूर्य, वो आपके सेकंड हाउस में ट्रांजिट करने जा रहा है। सेकंड हाउस जो है हमारा बैंक बैलेंस का भी होता है। आपको थोड़ा वाणी में अपना ध्यान रखना है, बात करते समय थोड़ा सा अपने विचारों को गुस्से में नहीं लेके आना है, क्योंकि फिफ्थ हाउस का लॉर्ड सूर्य जो है आपकी बॉडी की इम्यूनिटी का भी है। आपको सेकंड हाउस में जाने से सूर्य आपको अपने सेहत पर पूरा ध्यान देना है, बाहर की चीज़ों का ज़्यादा सेवन नहीं करना है, क्योंकि वायरस की वजह से आपको अपनी हेल्थ के ऊपर बहुत ध्यान देना है। सूर्य की जो एक ही दृष्टि होती है वो आपकी एट्थ हाउस पे जारी है। एट्थ हाउस आपका अकॉल्ट स्टडीज़ का भी माना जाता है। सूर्य हालांकि अपनी मित्र की राशि में यहाँ पर दृष्टि डाल रहा है वृश्चिक राशि पे। आपको अपनी हेल्थ के ऊपर ध्यान देना है और परिवार के साथ आपको बना के रखनी है। सूर्य जो है आपका वृषभ राशि में थोड़ा शुक्र के घर में थोड़ा प्रॉब्लम आपके लिए कर सकता है। आपको पारिवारिक गतिविधियों को ध्यान में रखते हुए अपने विचारों को बहुत ही कूल रखना है। अगली राशि की बात करते हैं वृषभ राशि का। वृषभ राशि वालों का सूर्य जो है वो आपकी राशि में ही जा रहा है पहले भाव में, और सूरज आपका पहले भाव में ही जाने से आपके मान प्रतिष्ठा में वृद्धि होने वाली है, क्योंकि चौथे भाव का लॉर्ड आपका सूर्य जब पहले भाव में जाता है तो माता के साथ आपका कुछ ना कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट करता है, क्योंकि सूर्य अंगारक प्लेनेट है और ये शुक्र की राशि को प्रभावित करेगा। और दूसरी बात यह है कि सूर्य जो है सातवें घर में भी आपकी दृष्टि डाल रहा है। पत्नी के साथ किसी बात पर विवाद हो सकता है। हालांकि कार्यक्षेत्र के लिए तो सूर्य आपका अच्छा है, लेकिन मातृ सुख में ये कमी लाएगा और पत्नी के साथ ये विवाद खड़ा करेगा। आपको अपनी मेंटल बैलेंस को कूल रखना है। सूर्य के लिए आप भगवान सूर्य की आराधना रोज कर सकते हैं। मिथुन राशि की बात करते हैं। मिथुन राशि वालों का सूर्य वृषभ राशि में 12th house में जा रहा है और ये तीसरे भाव का आपका प्लेनेट है। तीसरे भाव का प्लेनेट आपका जब 12th house में जाता है तो आपके अनएक्सपेक्टेड खर्चे कराता है और तीसरा भाव का जो लोड है आपकी 12th house में जाने से आपको मित्रों या भाइयों के ऊपर कोई मेडिकल एक्सपेंस दिखा रहा है। सूर्य की जो सीधी दृष्टि आपकी छठे भाव पे जा रही है, कर्जा रोग बीमारी पर जा रही है। आपका यहाँ पर आपका मेडिकल एक्सपेंस आ सकता है क्योंकि शनि भी आपका 8th house में ट्रांजिट कर रहा है। बहुत ध्यान से चीज़ों को डील करना है, बाहर की चीज़ों का सेवन नहीं करना है और जो इस समय वायरस की प्रॉब्लम चल रही है उसके ऊपर आपको पूरा ध्यान देना है, जिसकी वजह से आपको कोई ना कोई बॉडी में किसी भी तरह से कोई भी इंडिकेशन लगता है वो तुरंत आप इसकी मेडिसिन या आयुर्वेदिक उपचार आप इसके इमीडिएटली कर सकते हैं। अगली राशि है आपकी कर्क राशि। कर्क राशि वालों का सूर्य जो है आपका लाभ भाव में जा रहा है। This is a very good sign because second house जो आपका लॉर्ड है वो योग कारक प्लेनेट सूर्य आपके लाभ भाव में आपको धन मान प्रतिष्ठा देगा, आपके मान इज्जत वृद्धि करेगा। और दूसरी बात यह पारिवारिक दृष्टि से भी अच्छा है, आपको परिवार से पूरी सपोर्ट मिलेगी। कोई आपका पुराना चलता हुआ झगड़ा भी रिजॉल्व हो जाएगा। सूर्य यहाँ पर आपके लाभ भाव में आपके गेन में जा रहा है, जो कि आपके फिफ्थ हाउस को देख रहा है, जो कि आपके बॉडी की डिसीजन और बच्चों के ऊपर देख रहा है। आपको बच्चों की तरफ से खुशी मिल सकती है और आपकी डिसीजन power में भी काफ़ी अच्छी रहेगी, आपकी सोच शक्ति में कमी रहेगी। आपके व्यापारिक दृष्टि के लिए, परिवार के लिए भी अच्छा है। अगली राशि की बात करते हैं सिंह राशि का। सिंह राशि वालों का सूर्य जो है वृषभ राशि में यहाँ पर 10th house में जा रहा है। 10th house में जब सूर्य का ये गोचर चाल चलेगा तो आपके व्यापारिक दृष्टियों में भी वृद्धि करेगा, आपके व्यापार में बढ़ोतरी करेगा और आपका जो सूर्य आपके चौथे भाव में दृष्टि करेगा, आपके मातृ सुख में आपके वृद्धि करेगा, आपको प्रॉपर्टी में कोई ना कोई आपका कोई लेन देन भी ये सूर्य कर सकता है। सूर्य जहाँ 10th house में जा रहा है, दिशा बलि दक्षिण की तरफ इसका मूव होगा और व्यापारिक दृष्टि के लिए आपका काफ़ी समय शुभ होने वाला है। सूर्य की आपकी जो ये जो ट्रांजिट हो रहा है वृषभ राशि में, क्योंकि शुक्र ऑलरेडी यहाँ बैठा हुआ है, ये बहुत ही आपके लिए अच्छा है। अगली राशि की बात करते हैं कन्या राशि। कन्या राशि वालों का सूर्य जो है आपके 7th house से में आपका 9th house में ट्रांजिट कर रहा है वृषभ राशि में। 9th house जो आपकी भाग्य की राशि है और यहाँ पर आपके पिता के साथ आपको काफ़ी अच्छा ट्यूनिंग दिखा रहा है। जब भी 12th house का लोड आपके भाग्य में जाता है तो आपकी यात्राओं कहीं ना कहीं से आ सकते हैं, लेकिन इस समय लॉकडाउन की वजह से आपकी यात्रा नहीं, लेकिन आपका धर्म के प्रति काफ़ी रुझाव रहेगा। आप कोई ना कोई धार्मिक चीज़ों में आपकी इंटरेस्ट आपका जागृत होगा। दूसरी बात यह है कि आपकी सूर्य की जो सीधी दृष्टि तीसरे भाव की ऊपर जा रही है, भाई बहनों मित्रों से कोई ना कोई आपको यहाँ पर कहीं भी तरह से मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट हो सकती है, क्योंकि सूर्य जो है अपनी शत्रु राशि में जा रहा है। यहाँ पर आपको अपने विचारों को मतभेद में नहीं कन्वर्ट करना है, थोड़ा सा ट्यूनिंग में आपका ध्यान रखना है। अगली राशि है आपकी तुला राशि। तुला राशि वालों का जो सूर्य है वो आपका आठवें भाव में जा रहा है। आठवें भाव में ये अशुभ साइन है, क्योंकि आपके लिए हेल्थ में प्रॉब्लम खड़ी कर सकता है, क्योंकि सूर्य जो है आपका 11th house का लॉर्ड आठवें भाव में जाता है, तो आपकी प्रॉफिट में भी, कार्यक्षेत्र में भी कमी लाएगा और आपको हेल्थ की, बॉडी की इम्यूनिटी को ये वीक करेगा, क्योंकि सूर्य की सीधी दृष्टि आपकी दूसरे भाव में जा रही है। यहाँ पर आपको फूड की कोई भी आइटम आप खाते हैं उसको अच्छे से हाइजेनिक करके उसको धो करके खाइए, क्योंकि आपकी बॉडी में ये इम्यूनिटी वीक रखेगा। इम्यूनिटी के लिए आप योगा, प्राणायाम, विटामिन सी की मात्रा को भी बढ़ा सकते हैं। और अगली राशि की बात करते हैं वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि वालों का जो सूर्य है वो आपके सातवें भाव में ट्रांजिट करेगा। सातवां भाव हमारा डेली रूटीन वर्क का होता है। यहाँ पर आपकी सूर्य की जो ट्रांजिट होने जा रही है वो आपके जीवन में काफ़ी अच्छा परिवर्तन दिखा रही है, क्योंकि केंद्र में सूर्य आपका ट्रांजिट कर रहा है। 10th house का लॉर्ड जो आपका व्यापारिक है उसमें मान प्रतिष्ठा में वृद्धि दिखा रहा है। सूर्य आपका सीधा राशि को देख रहा है। राशि को देखने से आपके मान प्रतिष्ठा में भी वृद्धि हो रही है और आपके जीवन में नया एक नई अपॉर्चुनिटीज़ भी यहाँ सूर्य क्रिएट कर रहा है। आपका कोई पुराना ड्यूज़ या बॉस आपकी तरफ थोड़ा नरम रहेगा और आपको ऑफिस में भी एप्रिसिएशन मिल सकता है। सूर्य आपका 7th house में डेली रूटीन वर्क में काफ़ी अच्छा फल देने वाला है, लेकिन लाइफ पार्टनर के साथ आपको ट्यूनिंग यहाँ पर बना के रखनी है। लाइफ पार्टनर की सेहत पे भी ध्यान देना है। और अगली राशि की बात करते हैं आपकी धनु राशि की। धनु राशि वालों का सूर्य जो है आपके छठे भाव में जा रहा है। छठा भाव जो आपका कर्जा, रोग, बीमारी का होता है और सूर्य जो है छठे भाव में जाने से आपके 12th house को देख रहा है। 12वें भाव में कोई मेडिकल एक्सपेंस दिखा रहा है, क्योंकि पिता की सेहत पे आपको ध्यान देना है, क्योंकि 9th house का लॉर्ड सूर्य आपके छठे भाव में जाने से 12th house को देख रहा है। पिता की हेल्थ पे कोई ना कोई एक्सपेंस आ सकता है और आपकी बॉडी की इम्यूनिटी भी यहाँ वीक रहेगी, क्योंकि छठे भाव में सूर्य आपकी हड्डियों में विटामिन डी की मात्रा को कमी लाएगा। आपको बॉडी की इम्यूनिटी को पूरा करने के लिए विटामिन सी की मात्रा को बढ़ाना पड़ेगा। अगली राशि की बात करते हैं मकर राशि की। मकर राशि का जो सूर्य है वो आपका फिफ्थ हाउस में जा रहा है। फिफ्थ हाउस में जाने से आपको पेट के संबंधित बीमारियां उत्पन्न हो सकती हैं, क्योंकि एट्थ हाउस का लॉर्ड आपके फिफ्थ हाउस में आपको पेट से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम आ सकती है, क्योंकि शुक्र ऑलरेडी बैठा हुआ है। आपको बच्चों की तरफ से भी आपकी सेहत खराब हो सकती है, आपको उनका ध्यान देना है। बॉडी की इम्यूनिटी को बनाने के लिए आप अपनी विटामिन सी की मात्रा और योगा प्राणायाम कर सकते हैं। लेकिन सूर्य आपका लाभ भाव में भी दृष्टि कर रहा है, आपका कोई ना कोई डिसीज़न आपको यहाँ पर गेन दे सकता है, क्योंकि यहाँ पर आपका सूर्य जो है वो सीधा वृश्चिक राशि को 11वें भाव को भी देख रहा है। आपकी बुद्धि से आपको यहाँ धन की आने की संभावना बनती है। अगली राशि की बात करते हैं कुंभ राशि की। कुंभ राशि वालों का सूर्य आपका वृषभ राशि में चौथे भाव में ट्रांजिट कर रहा है। चौथा भाव आपका मातृ सुख का है, यहाँ पर मातृ सुख में कमी लाएगा। घर में किसी बात पर इशू होगा, मदर के साथ ट्यूनिंग आप बनाए रखें। अननेसेसरी टेंशन आपको घर के प्रति माहौल में मिलेगी, क्योंकि सीधा आपका जो है सूर्य सातवीं दृष्टि से आपके प्रोफेशन को यहाँ प्रभावित करेगा। अगर आपका वातावरण अशुभ रहेगा तो आपके प्रोफेशन को भी ये प्रभावित करेगा। घर में कोई आपकी अग्नि जैसे इलेक्ट्रॉनिक आइटम है उसको भी ये डैमेज कर सकता है, उसका ध्यान दीजिए। और दूसरी बात यह है कि आपका सूर्य जो है वो सेवन्थ हाउस का लॉर्ड है। चौथे भाव में जाने से पत्नी के साथ आपकी किसी बात पे घर पर कलेश भी हो सकता है, थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत है आपको। अगली राशि है मीन राशि। मीन राशि वालों का जो सूर्य है वो आपका वृषभ राशि में तीसरे भाव में जा रहा है। पराक्रम में आपकी वृद्धि होगी। आपका सूर्य जो है वो आपके सिक्स्थ हाउस का लॉर्ड है। छठे भाव का लॉर्ड जब तीसरे भाव में ट्रांजिट करता है तो आपके भाई मित्रों के साथ ट्यूनिंग को खराब करता है। ध्यान रखिए, कोई रिश्तेदार आपके दोनों भाई बहनों के बीच में कोई मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट करने की कोशिश करेगा। और सूर्य जो है सातवीं दृष्टि से आपके भाग्य को देख रहे हैं, आपके पिता के भाग्य को मजबूती मिलेगी, आपके भाग्य को भी ये मजबूती प्रदान करेगा। तो सूर्य के लिए आप गायत्री मंत्र का जाप, ओम हरांग हरिंग ह्रौंग सा सूर्य मंत्र का जाप भी कर सकते हैं और सूर्य को रोज नहाने के बाद जल भी दे सकते हैं, जिससे आपका सूर्य जो है वो अच्छा फल देगा। इसके साथ ही हम आपसे आज्ञा लेते हैं। नमस्कार।